अरे कृष्णा श्रीम धोकत गीता अध्याय चार स्लोक संख्या बारा कांग्छंता कर्मनम् सेधी कांग्छंता कर्मनम् सेधीम् आपका साउंड जो माइक टक पहुच नहीं रहा है तो माइक नजदी कर लिजे या फिर इतना लौड बोले कि माइक तक महुच आए और नजदी कर लिखे कांग्छंता कर्मनम् सेधीम् आजंता नाम कर्मनम् सेधीम् अजंताय देवता चिप्रम ही मानुसे लोके सिधिरभवती करमजा कांग्छंता कर्मनम् सेधीम् अजंताय देवता चिप्रम ही मानुसे लोके सिद्धिर भावति कर्मजा कांचलत कर्मना सिद्धिर भावति कर्मजा पढ़िए कांग्शंत कर्मनाम सिद्धेम यजंत यदेवता छिप्रम ही मानुसे लोके सिद्धिर भावती कर्मजा यस ओनलाइन पढ़िए कांग्शंत कर्मना सिद्धि यजंत यदेवता छिप्रम यदेवता छिप्रम ही मानुसे लोके सिद्धिर भावती कर्मजा हरे गिश्न परेक्रिश्ण कर्मनाश्धिम् यजन्त यदेवता चिप्रम्ही मनुसे लोके शिद्धिर्भवती कर्मजा नेक्स्टॉ कांचंता कर्म नामसिद्धिम् यजन्तम यदेवता नहीं मानुसे लोके सिध्धिर्भवति कर्मजा अरे खिश्ना नेक्स्ट अरे खिश्ना यदेवता नियांते नहीं मानुसे लोके सिध्धिर्भवति कर्मजा् अरे खिश्ना नेक्स्टुणिद्धि कर्मजा नेक्स्टुण। हरे कृष्य प्रफुजी ड़बवत पनों सिद्धिम यजन्त इह देवतना शिप्रवधी महनुषयलों के सिद्धिरबवति कर्मझा Hare Krishna Prabhu doya आझ्षsedna प्रफुच अर्मच ऑफड़ना शिद्धि आझ्जन्त इह देवता सिप्रह्पी नुषेलों के सिद्धिरबवति कर्मझा Hare Krishna Hare Krishna Next प्रणाम कांख्षंतम कर्मनां सिद्धिम एजन्ता यह देवता शिप्रम्ही मानुशे लोके सिद्धिर्भवति कर्मजा हरे क्रश्न प्रभुजी ःणवत प्रणाम कांख्षंतम कर्मनां सिद्धिम एजन्ता यह देवता शिप्रम्ही मानुशे लोके सिदिर्भवति कर्मजा अरे कृष्णा प्रभूजी डंडवत प्रणाम प्रभूजेलो के सिद्धिर्भवति करमजाँ और कुई अरे कृष्णा प्रभूजेलो के सिद्धिर्भवति करमजाँ ठीक है ओ गया कांग्छंत कर्मना सिद्धी यजंत इहा देवता शिप्रम ही मानुशे लोके सिद्धिर भवती कर्मजा कांग्छंत हा चाते हुए कर्मना सकाम कर्मो की शिद्धिम सिद्धी यजंते यग्यों द्वारा पुजा करते हैं इहा इस बहुत इक जगत में देवताहा देवतागन छिप्रम तुरंधी निश्यही मानुशे मानुशे मानुव समाज में, लोके इस संसार में, सिध्धी सफलता, भावती होता है, करम जा सकाम कर्म से, अनुवाद वंगतात परशे कृष्णी कृपा मूर्ती अशी भक्ति विदान, श्वाम शुलापरपात के द्वरह अनुवाद में लिख रहे हैं, इस संसार में मनुस्षी सकाम कर्मों म श्यकाम कर्म का फल श्यक्र प्राफ्त होता है जगत गुरु श्रीला प्रभुपाद की जय अरे कृष्णा त्वासरी भक्तों का स्वागत है थैंकियो सो मुच पूर ज्वरिंग अस आज हम लोक्षिमत भगत गीता के चोथे अध्याई के बार में स्लोग के उपर चर्चा कर रहे हैं गर्षित्र में क्या चर्चा होई थी किसी को याद हो इस स्वामिया मादेजी प्लीज गोएड प्रभुजी कल आप बता रहे थे कि भगवान भाव के अनुसार पल देते हैं और आपने रामायन के एक हमें कोट किया था कि जब श्री राम भगवान पहुंचे थे माता सीता के स्वामवर में तो उन्हें सब लोगों का भाव अलग था उन्हें देखने का जैसे राजा जनक अपने पुत्र के रूप में देख रहे थे और जो दूसरे राजा थे वो कॉंपटीटर के रूप में देख रहे थे और वाता सीता उन्हें जीवनसाथी के रूप में देख रहे थी और स्वामी के रूप में देख रहे थी तो जैसा जैसा भक्त का भाव होता है वैसे वैसे भगवान उन्हें पल देते हैं और आप भक्त के बारे में बता रहे थे कि जो शुद्ध भक्त होते हैं उनसे भगवान भाव का अदान प्रदान करते हैं और भगवान शुद्ध भक्त की साकार सेवा भी स्विकार करते हैं इस लोग में और डिव्य लोग दोनों में और उन्हें अपना सानिद्य प्रदान करते हैं और भगवान जो हैं वो शुद्ध भक्त को अपना फ्रेमा भक्ती भी देते हैं इस लोग में और दिव्य लोग में बढ़ अच्छा निए आपका ये से बोली बोली है जहां आपने बताया था मायावादी लोग जो उनको फल के लिए भजते हैं उनके उपर भी वो क्रिपा करते हैं और उन्हें वांट्शित फल भी देते हैं तो हमें हर स्तिपी में भगवान की सेवा करनी चाहिए चाहिए और अगर हम निश्काम है तब भी अर मुक्ती के मार्ग में जाना चाहते नहीं यह सेवा कर नीं चाहिए और उसी से हमें वारी नाइस बाहट अच्छा transmit पिछले स्लोग में बच्छाने वाला व्यक्ति उनके धाम की प्राप्ति कर लेता है और जिस भाव में वह भगवान की भजन करता है वह निश्चित भगवान उनसे आधान परतान करते है तो फिर एक मनमें प्रशन हो जाता है कोई वेक्ति अन्मूटेड हैं देखिए मुक्ति कांद प्रवो म्यूट रखिए तो मनमें एक प्रशन हो जाता है कि भगवान इतने क्रिपालू है जैसा जो वेक्ति भजन करता है उसको देते ही है और फल तो निश्चित देते हैं तो फिर लोग इतना अन्य देवी देवताओं के पास क्यों जाते हैं है कि नहीं देखा है कि नहीं कहां गए थे भी तरह पिट गए थे कहां कहां जाते फलाना बाबा फलाना बापू फलाना चाचा फलाना मामा फलाना साई इधर उधर भगते हैं यह तो देवी देवताओं के पास जाते हैं तो इस बात को यहां पे समझा रहे हैं कि बहुत अच्छा लोग है कांग्छतह कर्मणाम सिधिम अपने कर्मों की सिध्धी की कामना चाहते वे यजंत यह देवता इस जगत में वह देवता की पुजा करते हैं तो अपने भौतिक इच्छाओं के कारण लोग इस जगत में देवताओं की क्या करते हैं पुजा करते ह उस मनुष्य सिद्धिर भावती कर्मज़ इस प्रकार के कर्मों की सिद्धि जो है वह बहुत जल्दी मिल जाता है तो देवताओं की उपासना से यहां पर कर्म कारत बताता है सकाम कर्म मतलब स्वर्ख जाने की इच्छा पुत प्राप्ति की इच्छा या पिर इस जगत में क सिद्धि के लिए देवताओं की उपासना करते हैं इस संसार में मनुष्य सकाम कर्म आमें सिद्धि चाते हैं फ़ल सरुपइ देवताओं की पूजा करते हैं निशन से बस्वर्ख जो होता है देखिए इसको समझना बहुत जोर ही है और बहुत आसान है देखिए अगर रहने के लिए चाहिए तो क्या करता क्या कर सकता है सिंपली जो जेलर है उसको थोड़ा प्रसंद कर सकता है और वह उसके लिए सारे अरेंजमेंट कर देगा कर देगा कि नहीं कर देगा बोलो जो चियो उसे उपस्तित करा देगा लेकिन अगर उसको वहां से मुक्त होना है तो जेलर करा सकता है क्या करा सकता है तो उसी प्रकार से जो इस जगत में कुछ चाहता है तुरंद देवी देवताओं के पास से मिल जाता है लेकिन जो व्यक्ति मुक्त होना चाहता है भगवान का भजन करके तो सौभाविक सी बात है कि उसमें थोड़ा उसको क्या लगेगा समय लगेगा क्योंकि उसके लिए हिर्दे सुदोना आव सेके लेकिन भगवान के जो दास है जो देवी देवता है जो देवी देवता है में कुछ अच्छी व्यवस्ता करवा लिना यह सोभाव उसी बात है तो यह उतना कठीन नहीं है जितना की जेल से बाहर निकलना समझ रहे हैं то इस प्रकार से यहाँ जगत में सिधी प्राफ्त हो जाती है और प्राया लोग इस जगत में मुक्त होने के बारे में कितना अच्छा मेरा लाइफ चल रहा हुआ सब कुछ है प्राशंगिक को बहुत सुंदर है मिस कार्व कि श्यानि से घ्यान्म होता है इस सुलोक में भग्वान इस निश्काम कर्म के अनुष्ठान करताओं का विरलत्व भी कहेंगे साथ से पहले इस प्रकार के प्रसंगिक विश्यों को भगवान अब कहेंगे कि किस प्रकार निस्काम कर्म किस प्रकार से ज्ञान में परिवर्धित होता है देखे परसंगिक विसाय यह था कि भगवान ने बताया था किस प्रकार से उनका जन्म कर्म की दिबिता को समझ कर वेक्टी मुक्त हो जाता है यह बताया कि किस प्रकार से भगवान अपने भक्तों के साथ आदान परदान करते हैं जिस प्रकार से वह सामने वाला भजन करता है अब यहां भगवान कह रहे हैं कि किस प्रकार से निस्काम कर्म से निस्काम कर्म योग करने से आत्म ग्यान प्राफ्त होता है उसको समझाएंगे इस लोग में भगवान ऐसे निस्काम कर्म के नुशान करता हो बहुत बिरला होता है ठीक है और जो चाहता है कि मुक्त हो जाएं इहा इहा मने माने इस लोक में अनादी भूग वासना से नियंत्रित प्रानियों में कर्मूं की सिध्धी की लाल सा रहती है जैसे पशुपुतृत्रित्यादी देखिए अमारे जीवन में अनादी काल से भू ब्होग वासना जो है namic habe ji Boga वात जीव वात्ति हुआ इसको समझ पाना इंगित करना महत्राइब मुझकी समूझ रहें दो है भोग वासना में नियंतरत का है अब देखे समझे इस बात को क्या देख रहे हैं भोग वासना से नियंत्रित मतलब क्या हुआ कि हमारे हिर्दे में भोग की वासना है और उसी वासना ने हमको क्या करके रखा है कंट्रोल करके रखा हुआ है और उसी के अनुसार से व्यक्ति क्या हो रहा है इधर उधर भाग रहा है अब नहीं देख पाते कि लिघे किसी विश्ष्ष्ट चीज़् के प्रतियाकर्सित होता है कि रिखिर पैंटिंग का सोग कि किसी को घ्रलने का सोग लिए इंड्रादी देवताओं की सकामकर्मों के दौरा पुजा करते हैं, जो अनित्य वस्तु में अल्प मात्रा में प्रदान करते हैं, वे मेरी पुजा नहीं करते हैं, जो सभी देवों के स्वर हैं और जो उनके निस्काम करवों के संपादन करने के कारण उन्हें नित्य आनन्द प्रदान कर सकता, यह बहुत मतपुन बात है, द अनिति वस्तु जैसे ये भी माल लीजिए या पिर नौकरी ही नौकरी माल लीजिए उपहली थी आपकी थी नहीं थी बीच में है और फिर आगे खतम हो जाएगी तो एक कारण से कहा जा सकता है कि नहीं है अभी भी नहीं है तो इस कारण से वह हमको सुख नहीं दे सकती है अब देखिए ना यह जब चर्चा हो रहाँजू पढ़ रहा तो मैं सोच रहा था यह सी के विचे में एयर कंडिόजन अब देखिए एर कंडिशनर से कितना सुख मिलता है बहुत जादा सुख मिलता है क्या थोड़ा सा सुख मिलता है और उसके लिए मेहनत कितनी करने पड़ती है पहले तो बहुत सारा धन लगता है और धन लगने के बाद वह थोड़ा सुख देता है तो वो भी सुख क्या फिरी में नहीं आता है धन तो खरीदने में लगा ही और उसके बाद मंतली धन देना पड़ता है उसके बिल की रूप में और उसे सुख कितना मिलता है थोड़ा सा और वो भी खराब ही करने वाला होता है आप समझ रहें तो यह स्थिदी है समझ रहें तो इसलिए कहा जाता है तो मैं कर इधर ले लिया लेकिन ऐसा कहा जाता है कि अगर आप देवताओं को एक पहाड के समान देंगे तो वह रिटर्न में आपको क्या देंगे एक सरसों के समान देंगे और वही हम लोगों लगता है कि बहुत है जैसे रावन ने दस तिर अरपित किया यगे में तब उनको क्या मिला सोने की लंका मिला लेकिन वही लंका बीबिस्तन जी को कैसे मिला भगवान को प्रणाम करने मादर से मिल गया मालम है ना केवल और केवल भगवान को प्रणाम किया और भगवान ने कह दिया लंकेस बस भगवान थोड़ा सा लेते हैं और देते कैसे हैं यहां उल्टा है देवी देताओं को आप पहाड की तरह देंगे तो उनको सरसों की तरह रिटन देगा समझ रहे आप वहाँ पे फिर ये मत लगा ना प्रोजी कोई भी भगवान चलेगा क्या नई ठीक है तो भगवान कृष्ण सभी देवताओं के स्वर है और जब इस प्रकार से निसकाम भावना से भगवान का बजन कोई करता है तो भगवान उसे नित्यानन प्रदान करते हैं अस्वित आनन प्रदान करते हैं और आनन ना लेकर के अलप वुद्धी वाले लोग जो है वह अनित्यवस्तुओं के लिए जो अलप मात्रा में प्रदान की जाती है देवताओं के दोरा उनका बजन करते हैं ठीकि आचा वह ऐसा क्यों करते हैं तो कह रहे हैं वह ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि निश्चित ही ऐसे सकाम कर्मों के फल सिग्र ही प्राप्त हो जाते हैं मुझे को निस्काम कर्म के द्वारा जान कर जो मुक्ति प्राफ्ट होती है उसमें समय लगता है तो एक बार बहुत सारे लोग भगवान के पास आ रहे थे भगवान से मांग रहे थे या चाहिए वह चाहिए भगवान दे रहे थे एक वक्ते बहुत दिर से कड़ाता तो किसी ने भजवान से पूचा प्रभू इससे इतना प्रतिक्षा क्यों करवा रहे है colocar बंदने क्या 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 है यह वेक्ति मेरा प्रेम चाहता है ले अगर प्रेम चाहिए भगवान का तो पेसंस दो रखना पड़ेगा न कैसा समझ रह हिए यहां ने के मिल जाता है कि आ उन्सबी मनुश्यों का जिन का भूग वासना से सदौर असद का विविय ग्रशतों क्रस्त हो गया और जो शिग्र भोग इच्छा पूर्ति का वर्च आता है वे मेरे भृतियों अर्थाथ देवताओं कि उस अर्थ के लिए पुजा करते हैं सठ और असध समझोय सब्सक्या सत का वीकलत यह कि सक ळांताया हूं registers मशनना चर्द रॉडजय का वीवेकार्थ या ऐस कारी को कर रहा हूं तो इस से मुझे सासवत लाप्राप्द में में बगवद Gita पढ़ रहा हूं तो इसके मुझे सास्वात लापराफ होगा की नहीं होगा? होगा और Physics Chemistry Math ए? आँ सास ऐ लेकिन किसके लिए ज्यादा मेंनद कर ए है? किसके लिए ज्यादा मेंनद कर रहे है हुआ? Physics Chemistry Math के लिए? अभी देखिए हम लोग कहा जा रहे अयुद्या जा रहे तो लोगों के पास बहुत बाने है प्रवजी बहुत गर्मी है प्रवजी काम है प्रवजी ये है प्रवजी वो है लेकिन वही लोगों को गोवा जाने के लिए वो लो तुरंद्रेटी या फिर साले की साधी है चार दिन पहले जा करके बैढ़ जाते हैं सोसराल में और कोई काम नहीं है लेकिन पनीर वाले की पास जा करके बूलेंगे पनीर में 10 ग्राम तुमनें इसमें ज़्यादा काट दिया, कम करो थोड़ा समझ रहे हो इस सब्जी में मसाला कम डाला कोई काम नहीं, उसको बुलाया भी नहीं है सब्जी वाले के पास, लेकिन जा करके बोलेगा ये इस्तिती है, वो असच चीज है साले की साधी में जाना, परिवार में रहना इतना इस सब वेश्ट हो जाएगा, खतम हो जाएगा लेकिन, क्या बोला, आयोध्या जाना है तो प्रवुजी, कैसे जाएगे, छोटा बच्चा है बच्चा बहुत परिसान करता है प्रवुजी, बिजनेस कौन समालेगा, घर कौन समालेगा इसलिए भराजी ने कहा, जर जाव सुसंपति जान की नात जो जग में तुम रोबिन होए मलूमें न? प्रवुजी, जिसलिए बोला गया है जब डारेटली बोल रहे हैं जर जाव सुसंपति जान की नात जो जग में तुम रोबिन होए अरे कृष्णा, आवाज आ रही है मेरे I think I got disconnected जी प्रवुजी, आ रहे हैं ना? आप प्रवुजी, जिसलिए बोला गया है जब भरत जी जा रहे थे राम जी से मिलने के लिए तो बहुत सारे लोग आए और कहें प्रवुजी हम आपके साथ नहीं जा सकते, बहुत हमें काम है ये है, ऐसा है वैसा है, प्रवुजी धन कहां से आएगा बचों का ध्यान कौन रखेगा इस स्कूल कैसे जाएंगे बच्चे लोग तो यो बोले कि अरे, ओ संपत्ती ये सब रख कर की, तुम क्या करोगे जो भगवान की सिवा में ना लग सके तो अगर वह संपत्ती भगवान की सिवा में नहीं लग जाए तो उसका क्या करना चाहिए उसको तो फिर जर ही जाना चाहिए ठीक है, जो जर जाउस संपत्ती सदन सुख मैं ठोड़ा गलत हो गया था तो सीता देवी का स्लोग था ये देखिए जर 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 उस संपत्ती सदन सुख सुहरिद मात पी तो भाई अरे बापरी बाप कितना कठोर बत बोला हुआ है सनम को होत जो राम पद करेन सहस सहाई बरत जी ने कहा जला दो उस संपत्ती को घर को, उस सुख को, उस मित्र को माता, पिता, भाई, बहन, धन सब जल जाए ये ओफिस में आग लग जाए बिजनेस में आग लग जाए खेत में आग लगा दो जो राम के मिलने में बाद हावाने जरा दो संपत्ती को जो भगवान के मिलने में बाद हावाने हम धन क्यों कमाते हैं ताकि भगवान की प्राप्ति कर सके उनके धामों का बर्मन कर सके यसने समंधी प्रेमी बच्चे क्यों है ताकि भगवान की भक्ति में साहता कर सके लेकिन जो धान जो समाज जो पुत्र जो नौकरी इत्यादी जब भगवान की भक्ति में इबादा करने लगे तो उसको जला दिना चाहिए कोई यूज नहीं है कि इसलिए सब लोग ध्यान रखिए एबरी बड़ी जितने लोग सुन रहे एक लास सब लोग इस बार जगर्नाथ पूर और अयुद्या जरूर आई आप लोग ठीक है डॉन मिस्द चांस ठीक है और भक्तों ने वैवस्ता भी हम लोग थोड़ी दिन रुके वे थे क्योंकि हमें वहाँ पेक अच्छा सुईधा नहीं मिल रहा था लेकिन भगवान की गृपा से अब सुईधा मिल गया है तो किसी प्रकार की तकलिफ नहीं है तो आप सबसे निवेदन है कि आप लोग कि मौका मच मिस्ट करिए और सबसे खास बात ये रहेगी क्या खास बात है कास बात ये है कि हम लोग वहाँ पे भगवान का कथा करने वाले है ठीक है पांस दिन राम कथा चलेगी 29 मही से 3 जुन तक लगाता और दो दो सत्र में पूरा राम कथा सुनेंगे जम करके सो डॉन मिस्ट चांस ठीक है जिनका भी तक टिकट नहीं हुआ है वो टिकट कराई है जिनका क्या कहते हैं उसको जो अभी तक बुकिंग नहीं कि वो बुकिंग कराई है लेकिन जैसे भी हो पाहूंच ये जरूर ठीक है सौम्बिया माता जी बच्चा बड़ा हो गया होग अभी तक आपका ठीक है जोती मारा होत्माता जी सब्लों मैं सबको बोल रहा हूं आम नॉट टेंग अनी स्पेसल एवरिबड़ी ठीक है मैं आप लोग से निवेदन कर रहा हूं अरे भगवान सी राम चंद्र आये हैं चलते हैं एक बार हम लोग क्या कोई दिकत है जाने मे कोई दिकत नहीं है ठीक है प्रियास करें प्रियास करिये अब्रीबड़ी डॉन में जाये जाएगे गला काड दिया जायेंगे गला कर दिया जाएगा वह ऐसी स्तिती में भी निकल सकते हैं मैं ऐसे इस्तिति में मना नहीं करने वाला हूँ ठीक है अगर मैं आपको सच बात बता हूँ तो मैं पिछले साल की घटना बताता हूँ अब मेरे साथ तो छोड़िये नहीं बताऊंगा नहीं बताऊंगा तो आपको लिंग प्रोजीब है नहीं मालो में नहीं ठीक है बाद में कई बताऊंगा ठीक है तो डॉन में जाएंगे वो कभी मिस नहीं होगा अरे आज मैं एक भक्त का कथा सुन रहा था कुछ वड़ा संसुना ही देता हूं मिरे मन में आ गया तो उनको बड़ी राम जी के प्रतिस्रद्धा थी और वह भगवान का नाम जब किया करते थे और ब्रिंदावन में रहते रहते थे एक साल राम जी के भगत थे रहते थे ब्रिंदावन में और फिर वह राम नौमी के टाइम में जाये करते थे तो कहते हैं उनका सरीर अब पूरा होने वाला था तो बहुत खराब हो गया नहीं जा पा रहे थे तो किसी सहारे वह पहुंच गए किते सरीयों में इसन किये और फिजब करने के लिए बैठे भगवान को भोग लगाया मौसमी का और मौसमी निकाला उसका एक पढ़का होता है न वह चूसा रखा उसको और जो उनके असिस्टेंट था उनको बोला मैं जा रहा हो राम नौमी मनाने के लिए और नाम जब करते करते उन्होंने सरी छोड़ दिया यह अच्छा है लेकिन हम लोगो धाम जाने की यह नियम बना करके रखना पड़ेगा तब तो ठीक है एक साल में वैसे भी दो से तिन बार तो जाना चाहिए अब नवेंबर में तो ब्रिंदावन फिक्स है एक धाम में यातरा यह रहता है और यह बीच में है इंडिया के एक दम बीच ओ बीच है तो सब लोग अलग-अलग अस्थान से भी पहुंचेंगे साउथ इंडिया टीम, उडिसा टीम, बॉंबे टीम, गुजरा टीम, सब लोग पहुंचेंगे एक अस्थान पे भी तो कोई दिकत नहीं है सब के लिए उतना ही लगने वाला ह ठीक है? डॉंट वरी ओके? प्लीज कम एवरिवड़ी आगे पढ़ते हैं और यदि कोई सद असद का विवेव की भी हो और संसार दुख से तरस्त भी क्यों ना हो अभी निसकाम कर्म के द्वारा मेरी पूजा नहीं करता जो देवताओं के भी इस्वर हैं दूसरे सब्दो में ऐसी योगिता बहुत विरला है तो कहने कारत है कि अगर कोई व्यक्ति अपने सास्वत लाव के बारे में समस्ता भी है कि मैं आत्मा हूं लेकिन क्योंकि वह भक्तों का संग प्राप नहीं करता तो इस कारण से वह भगवान की पूजा करना नहीं सेख पाता है ठीक है? तो कहा जा रहा है कि निसकाम कर्म करने वाला व्यक्ति बहुत दिरला होता है तत पर पर पढ़िये प्रूँ इस जगत के देवताओं के विशे में ब्रांत धारना है और विद्वाता का दंब करने वाले अलपग्यप मनुश्य इन देवताओं को परमिश्वर के विभीन रूप में मान बिठता है दंब का अर्थ क्या है? देखिए हमारे अंदर वा गुण नहीं है लेकिन हम उनको प्रदर्सित करते हैं और हम सोचते हैं कि जब तक लोगों को पता नहीं है तब तक बहुत अच्छा बात है क कोई दिकत नहीं है तो प्राय लोग इस जगत में सोचते हैं कि देवताओं देवता जो हैं वही परमिश्वर का एक रूप है और परमिश्वर कोई अलग नहीं है सभी देवता ही परमिश्वर हैं तो यह बहुत बड़े मुर्कता है क्योंकि अगर हम कहें कि परमिश्वर म ही नहीं होते किनतु वे इस्ष्वर के जिवान करश्ण न॓थ ह prise atrás करते हैं जैसे राम वरा न्रश्रिंग इत्यादी तुवहाँ पर रू यहाँ पर कहा जा रहा है भगवान के अभी जैसे की इस संसार में ए है वह मनुष्य है कि नहीं है वह अभी एक साधारन मनुष्य है या नहीं है जो डीम है एक लेकिन सरकार के द्वारा विसेश सक्ति-प्रदत है राइट इस विसेश काली करने के लिए बहुत आसान है यह देवी देवताओं के फिलोसिपी समझना तो उसी प्रकार से देवता होते हैं लेकिन और यह एक है किन्तु नहीं है सभी जीवातमा् नित्य हैं और भिगवान भी नित्या ein लेकिन उन सभी नित्यों में से एक नित्य हैं कौन भगवान कृष्ण जिनके उपर अन्य नित्यों की सत्ता भी आस्रित होती है वह भगवान इस्वर एक हैं और वह कौन है कृष्ण नित्यों नित्यानाम इस्वर एक हैं ठीक है अब आगे कहा रहे हैं इश्वरह परमा कृष्ण कृष्ण ही एक मात्र परमिश्वर है और सभी देवताओं को इस भौतिक जगत का प्रबंध करने के लिए सक्तियां प्राप्त है ये देवात्माय जिवात्माय है जिवात्माय है जिने विभिन मात्रा में भौतिक सक्ती प्राप्त है वे कभी परमिश्वर नारायन विश्णु या कृष्णी की तुल्य नहीं हो सकते जो व्यक्ति इस्वर तथा देवताओं के एक स्तर पर सोचता है वो नास्तिक या पासंडी कहलाता है पाखंडी है कि पासंडी है देखिए तो भुक में ठीके देखिए पासंडी लिखा हुआ प्रदान मंत्री तो वस्तूता या वहिया कहना चाह रहा है कि कोई प्रदान मंत्री नहीं है हम भी प्रदान मंत्री तुम भी प्रदान मंत्री ये भी प्रदान मंत्री ये भी प्रदान मंत्री वह भी प्रदान मंत्री वास्तों में प्रदान मंत्री कौन है इट मिन्स उसका अंडर्शेंडिंग के उनसार से कोई प्रधान मंतरी है ये नहीं समझने हैं बातों को तो ऐसा वेक्तिम मुर्ख है या फिरकुछ लोग कहते है रहे जिसको मान लो वही भगवान है तब तो आपको भगवान मान लिये इसको भगवान मान लिये हार एक भगवान माइक हो जाएगा अप जैसे सुरी तो एक ही है ना GLV Kate no रहा है ये बड़ा बड़ा अले का स्थ चूख रहा है अहीं इसका प्रकास सुर्य से ही उसको मिल रहा है लेकिन इसका आरतिया ने कि Bennett स्थिय हो गया यहां तक कि ब्रह्मात था सीव जीवर्याशी जह से बड़स्वर की समता नहीं कर सकते वास्तों में ब्रह्मातता सीव जैसे देवताओं द्वारा भगवान की पूजा की जाती है और शीव विरंचीन शीव विरंचीन उत्तमा उत्तमा तो भी आश्यरे की बात यह है कि अनेक मुर्ख लोग मनुश्यों के नेताओं की पूजा उन्हें अवतार मानगर करते हैं यह होता है भागवतम नहीं पढ़ने के कारण लोग नहीं समझ पाते हैं ब्रह्मा जी और सीव जी भी जिनकी चरणों में प्रणाम करते हैं वह है भगवान कृष्ण और ऐसे मुर्क लोग इसे जगत में मरंसील देवताओं की पूजा करते हैं और जो कुछ समय के चीए इह देवता पद इस संसार के सकतिसाली मनुस्या देवता के लिए आया है लेकिन नारायन विष्णु या कृष्ण जैसे भगवान इस संसार के नहीं है इह देवता बता रहे हैं यह सब्द से इंडिकेट किया जा रहा है इह देवता इस संसार के देवता प्रपाजी इस जगत के देवता भी की जगत से ही आए हैं वो अभी बंदी हैं मुक्त पुरुस नहीं हैं लेकिन भगवान कृष्ण इस जगत से परे हैं वे भी भौतिक स्रिष्टी से परे रहने वाले हैं निर्विशेश वादियों के अगरणी स्रीपास संक्राचारी तक मानते हैं कि नारायन या कृष्ण इस भौतिक स्रिष्टी से परे हैं फिर भी मुर्क लोग रित ग्यान देवताओं की पूजा करते हैं संक्राचारी तक अब्यक्ताद नारायन अब्यक्त से भी परे है लेकिन मुर्क लोग इस बात को समझते नहीं हैं खाली भैस करने लगते हैं एक तो सास्र पढ़ते नहीं है और दूसरा इसे पूतरम जाएये अब पूतर मिल भी गया तो रखला पूत्र का सुखक तक मिलेगा अरे अपना ही पुत्र यब थोड़ा परिसानिक करने लगता है तो मन करता या दोचार तमाचा कीछ करके दें मन करता कि नहीं करता है कभी मअं आपको पड़ा है आपको पड़ा है अब पड़ते रहता है प्रोजी होगा तब ने अपने वदाओ ना अपने को पड़ा कि नहीं पड़ा समय रहे हैं तो पुद्र का सुख अगर मिल भी गया तो कब तक मिलेगा अब फिर आगे चल करके वही दुख देगा है ना और ना भी हो तो कितने समय तक पुद्र सुख भूख कर सकता है तो इस जगत में कोई भी सुख का फल बहुत कम समय के लिए है बुद्धिमान वैक्ति अता बुद्ध के चोड़े सुख के लिए नहीं भागता है वह भगवान की चरण कमल की प्राप्ति के लिए लगा रहता है और किसी ततकाल छनिक लाब के लिए किसी तुछ देवता की पूजा करने की आवसकता नहीं रहती इस संसार के देवता तता उनके पूजक इस संसार में संगहार के साथ ही विनिष्ट हो जाएंगे जाहे कितना भी बड़ा कोई वर्दान कोई देवता दे दे लेकिन स्रिष्टी के संगहार करते ही उसका वह बर्दान क्या हो जाएगा खदम हो जाएगा अब अरे इससे बड़ा क्या बर्दान हो सकता उपर ना मरो नीचे ने मरो दिन में नहीं मरो रात में नहीं मरो गर में नहीं मरो बाहर नहीं मरो आकास में नहीं मरो पताल में नहीं ट्लांग जाओंगा। ठीक है? वैसे इन देवी देवताओं का जो सरकार है, वो हर एक मनोंतर में क्या होता है? बदल दिया जता है, ठीक है? लेकिन भगवान भगवद गिता में आगे कहेंगे नाम भकता, परनविशती मेरे भक्तों का कभी नास नहीं होता देवताओं के वरदान भी बहुतिक तथा चनिक होते हैं यह बहुतिक संसार तथा इसके निवासी जिने में देवता तथा उनके पूजक भी समिल्थ हैं विराट सागर में बुलबुलों के समान हैं अब बुलबुलों का क्या value है को value है तो इस प्रकार से भगवान विश्ण उस्नास लेते हैं छोड़ते है तो इस ब्रह्मान जो कुछ बहुती गुपलब्दी है उसका क्या मूल ले बस इतना मूल ले कि उस गुपलब्दी को भगवान की सिवा में लगा दो ठीक है येस किन्तो इस संसार में मानो समाज च्छनिक वस्तूओं यथा संपत्ति परिवार तथा भोग की सामगरी के पीछे पागल रहता है पागल क्यों? क्योंकि वा सास्वत लाब को भूला रहता है और इन छोटी-छोटी वस्तों के पिछे अपने जीवन की सारी सक्ति को लगा देता है बस थोड़ा सधन के लिए ऐसी छनिक वस्तों को प्राप्त करने के लिए देवताओं या मानो समाज की सक्तिसाली व्यक्तियों की पूजा करते हैं यदि कोई वैक्ती किसी राजनितिक नेता की पुजा करके सरकार में मंत्री प्राप्त कर लेता है तो वा सोचता है कि उसने महान वरदान प्राप्त कर लिया है इसलिए सभी तथाकतित नेताओं को सश्टरंग परनाम करते हैं जिससे वे छणिक वरदान प्राप्त कर सकें और सचमच उन्हें ऐसे वस्तमें मिल भी जाती है प्रुपाजी इस तथाकतित क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि नेता भी जो अपने चेलाओं को सास्वत लाब नहीं दे सकता है वो लाब देगा तो थोड़ा बहुत लाब देगा थोड़ा अभधन थोड़ा सुक संबत्ति बस ऐसे मुर्ख वैक्ति इस संसार के कष्टों के अस्थाई निवारन के लिए क्रिष्ण भावनामृत में अभी रूची नहीं दिखाते और ऐसे मुर्खों से दुनिया भरी हुई है ठीक है? इसलिए अपने आपको समझना चाहिए कि आप कितना भाग्यवान है है कि नहीं? कि आपको क्रिष्ण भावनामृत मिला तो फिर भी अभी क्या करेंगे? हम लोग अन्य किसी दिवी दिवता के पाइजा करके फिर बटकते हैं बटकते कि नहीं? अभी आने के बाद भी दिवतर मन जाता है जबकि हम जान रहे हैं कोई फाइदा नहीं फिर भी यहां जाएंगे वहां जाएंगे ऐसा करेंगे वे सभी इंदरी भोग के पीछे दिवाने रहते हैं और थोड़ी सी इंदर्शुक के लिए वे सक्ति प्रदत जीवों की पूजा करते हैं दिवता कहते हैं यह स्लोग इंगित करता है कि विरले लोग ही कृष्ण भावनामरित में रूची लेते हैं अधिकान्स लोग देखिए आप कितना विरला हैं कितना देख पा रहे हैं कितना मतपुर्ण है अधिकान्स लोग भहत तिक भोग में रूची लेते हैं फल इस महत्वपुन्ता को समझना चाहिए और अपने जीवन में भगवान की भक्ती को रखना चाहिए बहुत अच्छे तरीके से भक्ती करना चाहिए ठीक है? हरे कृष्णा जगद गुरूष श्रीला प्रभुपाद की जय निताएगो प्रमानन दे हरी हरी बो तासरी भक्तों का बहुत बहुत धन्यवाद की आप लोग क्लास में आए किने का कोई प्रश्न है? आप माइक में पूछिए माइक में आवाज जा रहा है कि देखे तो बोलिए वो भी नॉर्मल वक्ती है वो डार्ट पीम के पास नहीं जा सकता है वो तो डीम के पास जाएगा है तो फिर वी काम तो यहीं से नहीं होगा कोई भी नॉर्मल वक्ती है उसका जो काम होगा वो तो पर ले डीम के पास जाएगा वरी गुड बहुत अच्छा प्रश्न है लेकिन डारेक्ट लिए पहुंच है पीम से तो कोई भी सिंपल वक्ती डारेक्ट पीम के पास जाएगा है यहीं तो समझना है भगवान ने बताया कि मेरे तक पहुंच रहा हो तो बिरला है तब सिंपल कहां है प्रोसेस से जाओ ठीक है अब उसको अब फुली अप्लाइ नहीं कर सकते एक समझने क्लिक उधारन दिया गया अब उसी अनुसार से चलेंगे यह जोरत नहीं है बगवान तुम कहें ना सरदर्मान परितर जे मामेगम सरनम बजा यह भी दूख है अब उसी अनुसार से हम जो यह बहुत चीज़ एक त्यानक में अध्यात्मिक जगत का चाया है बहुत जगत अब ऐसा नहीं कि सेम टू सेम रहेगा ठीक है भगवान तो कहें हैं क्यों जोरत यहां पर जाने के लिए वहां पर नियम है बहुत ही जगत में नियम है लेकिन भ डिया असीन प्रवू कि आलेकृष्णा पुरूजी है रेकिष्णा पुरूजी भूली बोली बोली पीछले से ज़ों था पुछबले एक पुस्टं था हम लोगव स्री जुन को कौन सा रॉप में मानना चाहिए बोलते जैसे मानते उसी रूप में उन प्राप्ट होता है मानते हैं ठीक है तो हम लोग दास से दास से भाव में रहते हैं अब अलगले भाव किया प्राप्ति होती है जेनरली यूगल छवी की पूजा होती है राधार श्याम सुंदर राधा गोविन देव राधार माध हो समझ रहे इस प्रकार से अरे कृष्ण पूजी डंडवत मु पूछे अब बोली यह प्रभुजी प्रणाम यह बहुत दिन के बाद में क्लास में आ जाया हूं हाँ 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 मेरा मैं बेड में हूं और भगवान किसन को मैं अभी कैसे आद करूं कि मैं हमेशा सुद्ध नेरे पाता हूं कोई बात नहीं है भगवान कृश्ण का न इसका में मनी-मन करते रहता हूं और यह भगवान का नाम है तो बहुत नाम है नाम है जो है हर समय हर च्छन व्यक्ति को शुद्द करने वाला ए उसका हुरुद्र बाहाईया और अंदर दोनों शुद्द परने वाला है ठीक है और और लेदे प्लते हैं तो वस्य कैसे उस करना कि घृतर शुम स्कती हों में मैं पूर सकता हूं गी दा पर सकते कि दा सून सकते हैं कि आरे में रोख़्ुश्णार डिखावा गरना और उसका दिखावा गरना ठीक आरे मेंद्सुश्णार प्राब्वपात की जनिता आएको प्रिमानाने घरिवर अ और मुकरी एक completely पिछन पिछना, हरे हारी, हरे रामा